तो दोस्तों aap sabhi ka Hamare is YouTube channel The technical world में स्वागत है। तो दोस्तों aaj ke es video mein ham log यह jaanane wale hain कि आप अपने किसी भी photo ke background ko change kaise kar sakte hain, वो भी बिना किसी ऐप का यूज़ किए हुए और साथ ही साथ कुछ ही मिनटों में। वैसे तो ऐसे बहुत सारे तरीके हैं, जैसे कि अगर आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है तो ऐसे में आप डायरेक्टली फ़ोटोशॉप का यूज़ करके किसी भी photo के background को change कर सकते हैं, बट उस, उस प्रोसेस में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और साथ ही साथ यह प्रोसेस उनके लिए है जिसको फ़ोटोशॉप की अच्छी नॉलेज है। तो ऐसे में वो लोग यहाँ फंस जाते हैं जिनके पास टाइम की कमी है या फिर उन्हें अच्छे से नॉलेज नहीं है। तो दोस्तों आज का जो ये video है इसमें हम लोग जो तरीका बताने वाले हैं इसका यूज़ करके आप मात्र कुछ ही मिनटों में अपने किसी भी photo के background को change कर लेंगे। तो दोस्तों इसके लिए आप सबसे पहले अपने mobile फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए एंड क्रोम ब्राउज़र के ओपन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है background changer online. सो यहाँ पर आप background changer online type करके सर्च कर लीजिए या फिर आप background रिमूवर भी सर्च कर सकते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर background रिमूवर टाइप करके सर्च कर दिया हूँ। सो आपको भी यहाँ पर background रिमूवर टाइप करके सर्च कर देना है एंड ऐसा करने के तुरंत बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर में एक वेबसाइट है W W dot remove dot B G करके। सो आपको यहाँ पर इस वेबसाइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड, एंड इस वेबसाइट को ओपन करना है। सो मैं यहाँ पर इस वेबसाइट पे क्लिक कर देता हूँ एंड इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपलोड इमेज करके एक ऑप्शन दिया गया है बिल्कुल मिडिल में। सो यहाँ पर आपको सबसे पहले इस अपलोड इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है एंड ऐसा करने के तुरंत बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो यहाँ पर आपको अपने photo गैलरी में से आपका जिस भी photo को, आ, photo के background को change करना है आप उस photo को सेलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए मुझे यहाँ पर इस photo के background को change करना है जो कि पासपोर्ट साइज़ photo है और मुझे इसको किसी डॉक्यूमेंट में लगाना है। तो ऐसे में मैं यहाँ पर इस photo पर क्लिक कर देता हूँ एंड ऐसा करने के बाद मुझे यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है बिल्कुल ऊपर में डन का। सो आपको भी यहाँ पर photo पे क्लिक करने के बाद इस डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा एंड इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका ये जो, अ, photo है ये डायरेक्टली अपलोड हो जाएगा। सो अब यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जिस भी photo को सेलेक्ट किया था वो photo अब अपलोड हो चुका है। सो अब, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐड डिज़ाइन करके इस photo के नीचे में कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि पहला है डाउनलोड का और उसी के नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है ऐड डिज़ाइन का। सो यहाँ पर अभी ये जो background है ये background अभी आ, कोई भी background इस photo के बैक, पीछे में लगा हुआ नहीं है, बिल्कुल खाली है। बट आपको तो यहाँ पर कलर वगैरह सेट करना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके नीचे में डाउनलोड के जो बटन है उसके जस्ट नीचे में एक ऑप्शन है ऐड डिज़ाइन करके। सो आप यहाँ पर इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए।
और इसके बाद आपको यहाँ पर यूज़ इन यूज it in डिजिनफी करके जो ऑप्शन है आपको यहाँ पर इस ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। सो आप यहाँ पर इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे एक छोटा सा कैप्चा यहाँ पे फिल करने को बोला जा रहा है। एक्चुअली ये कैप्चा नहीं है, इसको कुछ और बोला जाता है, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है please click each images content motorcycle, यानी कि मुझे यहाँ पर जितने भी मोटरसाइकिल्स के पिक्चर्स है मुझे यहाँ पर मोटरसाइकिल्स के पिक्चर को सेलेक्ट करना पड़ेगा। एंड इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है वेरीफाई करके। सो मुझे यहाँ पर मोटरसाइकिल्स के इमेजेस को सेलेक्ट करने के बाद वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड ऐसा आपको भी सेम टू सेम ऐसा ही करना है। आपको यहाँ पर आपको जो, जो भी बोला जा रहा है आप सिंपली उस इमेजेस को सेलेक्ट कर लीजिए एंड इसके बाद आप भी इस वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे सामने एक न्यू पेज ओपन हो गया है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जिस भी इमेज को अभी सेलेक्ट किया था वो इमेज यहाँ पर आ चुका है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके नीचे में बहुत सारे डिजाइन्स वगैरह दिए गए हैं, बहुत सारे थीम्स अवेलेबल है। सो मुझे यहाँ पर जिस भी थीम को सेट करना है मैं यहाँ पर उस थीम को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकता हूँ। मान लीजिए मुझे यहाँ पर कुछ ऐसा थीम्स लगाना है जो सिंपल हो, और मान लीजिए मुझे इस फ़ोटो को किसी डॉक्यूमेंट वगैरह में या फिर किसी फॉर्म में देना है, तो ऐसे में मुझे यहाँ पर इस फ़ोटो के background में एक ऐसा इमेज, एक ऐसा background सेट करना पड़ेगा जो सिंपल हो और जो ज़्यादातर डॉक्यूमेंट में अपलोड हो जाए। सो मैं यहाँ पर सोच रहा हूँ ब्लू कलर का थीम सेट कर देता हूँ। सो आप यहाँ पर आपको जिस भी पर्पज़ से इस photo में background पिक्चर लगाना है आप उस पर्पज़ से यहाँ पर लगा लीजिए। और अगर आप स्टाइलिश के लिए या लुक वगैरह के लिए लगा रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे अच्छे अच्छे लुक्स वगैरह भी दिए गए हैं background के लिए। सो आप यहाँ पर कोई सा भी सेट कर सकते हैं। और या फिर अगर आपको यहाँ पर इसको डॉक्यूमेंट में अपलोड करना है तो ऐसे में आपको यहाँ पर सिंपल सा background लेना पड़ेगा। सो मैं यहाँ पर आपको सिंपल वाला जो background है वो भी आपको दिखा देता हूँ। सो मान लीजिए मुझे यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं यह ब्लू कलर का जो आप यहाँ पर इस थीम को देख रहे हैं यह बिल्कुल सिंपल background है जो कि आप किसी भी डॉक्यूमेंट वगैरह में आप दे सकते हैं। सो मैं यहाँ पर इस ब्लू कलर का जो ये थीम है मैं यहाँ पर इस थीम को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मैं अब मैं इसको डाउनलोड करना चाहता हूँ। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे यहाँ पर सबसे पहले नीचे में एक ऑप्शन है एक्सेप्ट ऑल का। सो मैं यहाँ पर इस ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ एंड इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन है डाउनलोड का। सो मुझे यहाँ पर डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। सो मैं यहाँ पर इस ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ एंड इसके बाद मैं यहाँ पर हाई रिजोल्यूशन सेलेक्ट कर लेता हूँ। एंड इसके बाद ऐसा करने के तुरंत बाद ये जो photo है मेरे mobile फ़ोन में डाउनलोड हो चुकी है। सो अभी आप, आप यहाँ पर देख सकते हैं यह photo मेरे mobile फ़ोन में अब डाउनलोड हो चुकी है। वैसे ये photo मेरे नहीं है, ये photo किसी और की है, मैंने
बस समझाने के लिए इसका यूज़ किया था। तो doston aaj ke es video में इतना ही।